इजराईल औल फिलिष्टिन के बीच हर बार के तरफ फिर से लड़ाई सुरू हो गया है फिर से इउध हो रहा है पहला हमला प्लेश्टिन के गाजा पौर्टी हमास गुरूप के ओर से होता है इजराईल के ऊपर 7 ओक्टूबर सुबह के 6 बज कर 30 मिनट पे इजराईल के शह में कितना कितना कापजा किया है अभी लगभग 12-15 परसेंट ही पिलिष्टिन बचा हुआ है सब कापजा कर लिया इजराइल ने कहा जाए तो 1947 में इस दुनिया के नाक्षा में इजराइल का नामों निसान नहीं था इजराइल एक एहुदियों का देश है जो 1947 से पहले था ही हों को मारे जा रहे यह प्लिष्टिन में नागरी ने विरोध करना सुरू कर दिया प्लिष्टिन है और इन लोगों ने भी मांग सुरू कर दिया मारे जाए थे इन लोगों ने पहले से मांग तो पहले से ही था 1949 से लेकर 1945 तक इन दूतियों विश्व यूद चला था इन दूतियों विश्व यूद में बृतिन और अमरीका मिलके इतना बंबारी कर दिया था प्लिस्टिन के उपर कि उनके काबजा में चला गया अमरीका के और अमरीका इन एहुदियों को साहत दे दिया दूतियों विश्व यूद में हिटलर के दोवारा बहुत सारे एहुदि मारे जाठी थे और मारे जाने और पीटे जाने के डर से एहुदियों ने भी मांग शुरू कर दिया डीट के नागरीके को भी कन ऑकर बीरोध्र भी मांग शूरू कर दिया इन दोनों को जमीनों को ले कर बिरोध्र सुरू हो गया और यह फैसला चला गया यह नो ने अभी जो इउद चल रहा है वो इनी को लेकर चल रहा है इन धर्मों को लेकर बहुत सारे सोचल मीडिया पर देखें कि इन बातों पर बहुत सारे लोगों ने बोल रहा है कि फिलिष्टिन जीतेगा इसराइल जीतेगा लेकिन यह कोई नहीं बोल रहा है कि यूद मैं घुन जारएं नहीं है उम्मिद करता हूं लिए वीडिया आपको आच्छा लगा आप अच्छाओ।